Hello friends, Welcome to 1118hm YouTube channel 1118hm YouTube channel में आपणों का बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? आज के сबीडियो में हम बात करेंगे Long Distance Relationship के बारे में आप लोग के बहुत सारे कमेंट सा रहे थे कि सार एक Long Distance Relationship पर वीडियो जग बना ये तो आज का वीडियो बहुत informative होगा, इसको लाक्षता जरू देखेगा, ये वीडियो girls and boys दोनों के टिगरी के लिए समान रूप से प्योगी होगा, इसको अपने साब से देख सकते हैं, तो चली वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं point number one की, तो पहला point है मुझे आप पर खुश से ज़्यादा भरोसा है, ये line आप अपने partner से समय समय पर बोलते रहेंगे, repeat करते रहेंगे, जब भी आपके partner से आपकी बात होती है, तो इस line को आप बोलते रहेंगे कि मुझे आप पर खुश से ज़्यादा भरोसा है, या कभी भी ऐसी कोई बात आती है, कि आपका partner बोलता है कि आप मुझे पर कितना भरोसा करते हो तो आप यहाँ पर यही line बोलेंगे कि मुझे आप पर खुशते ज़्यादा भरोसा है इस line को आप समय समय पर अपने partner को बोलते ही रहेंगे जब भी आपकी रोजाना बात होती है तो कभी न कभी ऐसी situation आ जाए ऐसी कोई बात आ जाए तो आप इस लाइन को बोल देंगे कि मुझे आप पर फुस्ते ज़्यादा भरोसा है इस लाइन को आप बोलते रहेंगे तो आप उनके mind में इस तरह से feed कर देंगे इस lines को उनके subconsent mind को feed हो जाएगी जब भी कोई भी ऐसी situation आएगी आपका partner मतलब कि कभी भी किसी और की तरफ divert होने को होगा आपको छोड़ने को होगा तो उसका mind ये करने के लिए मना कर देगा मतलब कि वो कहेगा कि नहीं आपको ऐसा नहीं करना चाहिए आप जिससे प्यार करते हो आपका partner आपे बहुत ज़्यादा भरोसा करता है तो आप उनके भरोसे को बिल्कुल मत तोड़िएगा ऐसा partner तुम्हें दुवारा नहीं मिलने वाला है तो इस line को आप अपने partner को बोल करते हैं जब भी कभी ऐसी सुच्योसन्स आती है किसी दूसरे की और डावेट होना या उनका माइंड भटकता है तो उनका सब कौनसे माइंड यह करने के लिए मना कर देगा कि नहीं आपको ऐसा नहीं करना चाहिए आपका partner आपे बहुत ज़्यादा भरोसा करता है और आप उनके भरिसों को ना तोड़िये क्योंकि ऐसे भरोसा करने वाले इंसान आपको दुवारा नहीं बिलेंगे तो इस तरह से आप इस lines को अपने partner को बोलते रही है तो आई हो पहला point आप समझ गे होंगे long distance relationship है आपका तो यह points आपके लिए बहुत ही खास हैं आप बात करते है point number two की दूसरा point भी बहुत ज़्यादा most important है दूसरा point है treat as husband and wife यहाँ पर आप समझे आपको अपने partner को treat करना है husband and wife के रुप में आप अपने partner से बाते करते हैं आप long distance relationship में है तो आपको phone पे ही आप बाते करते हैं तो इस तरह से आप उनको treat करेंगे कि आप मेरे husband हो या situations आएगी मितलब कि उनके mind को इस तरह से fit हो जाएगी कि मेरा already एक husband है already एक wife है इस तरह से उनके subconscious mind में यह वात वैट जाएगी कि नहीं मेरा पहले से ही husband है मुझे कोई ऐसा कदम उठाने की जरूर नहीं है मुझे मितलब कि आप कही भटकने की कोई जरूरत नहीं है इस तरह से आप उनको treat करेंगे जब भी आप अपने partner से बात करेंगे आप long distance दूरी पर रहते हैं आप उनसे बातें तो करते हैं तो आप साथ में साथ उनसे बातें करते हुए आप साथ में उनको इस तरह से treat करते चलें कि आप मेरे husband हो मतलब कि आप इस तरह से अपना relationship bonding वना के से आपके relationship की warning बहुत ही जादा strong बनी रहेगी और आपका partner आपको कभी भी छोण के जाने की कोसिस भी नहीं करेगा तो यह दूसरा point भी I hope आप समझ गयोंगे आप बात करते है point number 3 की तीसरा point भी बहुत है most important है long distance relationship में अक्सर ये होता ही है यहाँ पर क्या है no arguments long distance relationship में सबसे ज़्यादा arguments होते रहते है phone पर जब भी आप अपने partner से बाते करते हैं तो आप सोच कर भी मतलब की arguments कभी भी मत करना भूल कर भी आप अपने partner से arguments को बढ़ावा मत देना आप अपने partner से बाते करते हैं कभी भी by chance आपका arguments start भी हो जाता है आपके और आपके partner के बीच में क leggen.. यहाँ पर आपlights out ना दे उसको पहले ही सांत करने तो थोड़ी देर के बाद आप जब सांत होंगे आपके माइन्ट होगा तो आपका पार्टन को बीस होचेगा उसके माइन को बीए जएगा कि यहाँ पर हमारा partner मुझे बहुत ज़्यादा भरोसा करता है तो arguments को वढ़ावा नहीं देना है आप long distance में relations में तो आप लोगों को कौन समझाएगा आपका partner और आप दोनों में लड़ाई हो गई, आप दोनों एक दुसरे को सामने तो है नहीं, तो यहाँ पर आप एक दुसरे को समझ नहीं पाएंगे एक दुसरे को समझ नहीं पाते हैं फोन पर क्या, फोन पर तो आपकी arguments हो गए, दुबारा फोन तो मिलाने वाले नहीं है तो इस तरह से आप फोन पर arguments को वढ़ावा बिल्कुल ही ना दें, भूल कर भी आप arguments की तरफ ना जाएं arguments का इसारा हो तो आप पहले ही उस arguments को से पहले ही आप सांथ हो जाएं उसको बढ़ाने की कोसिस ना करेंगे तो इस तरह से आप long distance relationship में इस point को याद रखना की भूल कर भी आप arguments को बढ़ावा नहीं देंगे तो I hope यह तिसरा point भी आप समझ गये होंगे आप बात करते हैं point number 4 की last point है I love you so much आप अक्सर तो यह line अपने partner को बोलते ही होते होंगे कि I love you so much यह सुनने में भी अच्छा होता है और बोलने में भी बहुत अच्छा लगता है तो यह इस line को भी आपको repeat करते रहना है अपने partner के साथ क्या होता है देखिए I love you so much आप जब अपने partner को इस line को बोलते रहेंगे repeat करते रहेंगे तो क्या है एक्सपर्ट करते हैं देखिए इस line से आप यह दिखाते हैं आप अपने partner को अपना प्यार दिखाते हैं अपने प्यार को express करते हैं प्यार करने से ही कुछ नहीं होता है आप अपने प्यार को express करना भी आना चाहिए आपको दिखाना भी आना चाहिए तभी तो आपका partner पूरी तरह से समझेगा कि हाँ बाकई में हमारा partner मुझे प्यार करता है तो इस तरह से आप अपने प्यार को express भी करें I love you so much कभी कभी इस तरह की lines को आप यूज करके वो लें अपने partner को आपने देखो कि one side love जो होता है वो तो मतलब कि अपने अंदर प्यार करते ही रहते हैं लेकिन वो express कभी भी नह कर पाते हैं one side lover होते हैं one side जो प्यार होता है वो अपने दिल में रखते हैं उनको प्यार तो करते हैं अपने partner को लेकिन कभी भी एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं तो ऐसे प्यार का क्या फाइदा जो आपको हासिल ना हो पाए मिल ना पाए तो यहां पर आपको यह कला भी आ कि आपना फ्यार दिखाए तो आई हो यह चारो लाइन आपको पसंद आये होंगी यद आपका ल्टार रो मोटेसंट से पाहे आपका लेचन्स लोग्देसंस रिलेसंस इपका अपकर से लाइन आपके लिए खास है धुकर कर देजेगा और चैनल को अभी तक सक्राइब नितर तो चलन को subscribe कर लिज़ेगा, बेल लाके न को all notification करके on कर लिज़ेगा, ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिन सके, और वीडियो को like ने किया तो वीडियो को like कर दिज़ेगा, यदे आपकी कोई भी comment बगरा है, love life को लेकर problem ने, तो आप हमें comment करके बता सकते हैं, आपकी problems का solution आपको आवस्त दिया जाएगा, इंडियो भी तक आपने हमारे Facebook पेच को follow ने किया है, तो वीडियो को डिस दोतन में लिंक है, बहाँ से जाके हमारे Facebook पेच को follow कर सकते हैं, और यह आप मुसे direct बात करना चाहते हैं, तो call for me, आपको दारा मुसे बात क कर सकते हो, तो आज के वीडियो में बस नहीं, मिलते के वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दनवाद दूस्तों,